प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं भूगोल का पेपर जो एक ज़िले में हुआ है। तो चलिए इसके सॉल्यूशंस की बात करते हैं कि कौन कौन से आंसर्स इसके सही रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, क्योंकि एक बच्चे ने भेजा है, बोला सर हमें इसका सॉल्यूशन बताइए, तो बिल्कुल बताएँगे आपको, आपने भेजा है पेपर तो अवश्य बताएँगे। तो यहाँ पर जो है पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। यदि आप भी कोई भी स्टूडेंट अगर अपना पीडीएफ भेजना चाहता है, जैसे इस बच्चे ने भेजा है, तो अपना पीडीएफ जो है हमारे WhatsApp number eight four six nine zero double two five six eight इस नंबर पे भेज सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए तो, अगर आप अपने क्वेश्चन पेपर का आंसर चाहते हैं तो उस क्वेश्चन पेपर को आप इस नंबर पर भेज सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। भूगोल शब्द किस विद्वान ने दिया था? तो क्या आंसर हो जाएगा? इसको दिया था इरिस एरिस्थानिज ने, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है इरिस्थेनिज जो है इसके आंसर में सही आंसर विकल्प हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है ड्रामिलिन का ड्रमलिन का निर्माण होता है, तो ड्रमलिन्स का निर्माण जो है ये कैसे फॉर्म होता है? तो आंसर हो जाएगा हिमानी अपरदन द्वारा। किससे होता है ये? हिमानी अपरदन द्वारा। तो यहाँ पर जो है सौ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। जहां जहां जो प्रश्न पॉसिबल होंगे, जिसके आंसर्स पॉसिबल होंगे, सारे बताएंगे हम आपको। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। निम्न में कौन सा देश दक्षिण में भारत का पड़ोसी है? दक्षिण में भारत का पड़ोसी जो है वो उत्तर दक्षिण, आप देखोगे उत्तर होता है ऊपर और दक्षिण होता है नीचे की तरफ, और नीचे में पड़ोसी देश कौन सा है? श्रीलंका। बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, सौर विकिरण की परावर्तित मात्रा को कहते हैं। तो सौर विकिरण की परावर्तित मात्रा को हम जो है एल्बिडो कहते हैं। तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन उसकी बात करते हैं, निम्न में से कौन सी नदी हिमालय तंत्र की नदी नहीं है? हिमालय तंत्र की नदी नहीं है, तो वो कौन सी नदी है? वो तिस्ता नदी जो है हिमालय तंत्र की नदी नहीं है। तो यहाँ पे जो है आपका द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से किस अक्षांश पर सूर्य की किरणें 21 जून को सीधी पड़ती हैं? तो ये पड़ती हैं आपके साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पे, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है ट्वेंटी थ्री एंड हाफ जो लिखा है, तेईस पॉइंट पाँच अगर लिखा हो तो भी आंसर सही है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का उपग्रह है, तो पृथ्वी का उपग्रह कौन है? तो चंद्रमा जो है पृथ्वी का उपग्रह माना जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन उसकी बात करते हैं, भारत में प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत कब हुई? तो प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत जो की गई थी वो की गई थी 1992 में, जो कि यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो वो ये की गई थी उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। और यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पे देखिए पूछा गया है रेगर मृदा का दूसरा नाम है, तो रेगर मृदा को जो हम काली मृदा के नाम से भी जानते हैं, ब्लैक सॉइल के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया है इनमें से भारत के किस राज्य में बाढ़ कम आती है? तो किस राज्य में बाढ़ कम आती है? तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? राजस्थान, क्योंकि राजस्थान जो है रेगिस्तानी इलाका है, तो यहाँ पे बाढ़ बहुत ही ना के बराबर या कम के बराबर मान सकते हैं। तो यहाँ पे राजस्थान जो है इसका आंसर हो जाएगा। भारत की भारत की उत्तर से दक्षिण की वास्तविक दूरी खालिस्तान है। तो उत्तर से दक्षिण की जो वास्तविक दूरी है ना, वो बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है। कितनी है? बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर, ठीक है। इसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे पूछा गया है, डोडा बेटा चींटो खालिस्तान पहाड़ी श्रृंखला में स्थित है। चींटी, चींटी है, ठीक है, थोड़ा सा छोटा लिखा है तो, तो यहाँ पे पूछा गया डोडा बेटा चींटी खालिस्तान पहाड़ी में स्थित है, तो ये जो है ना नीलगिरी पहाड़ी में स्थित है। कौन से? नीलगिरी, नीलगिरी पहाड़ी में। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया आपसे विश्व का सबसे बड़ा सागर खालिस्तान है, तो वो है प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया पृथ्वी और चंद्रमा की न्यूनतम दूरी खालिस्तान कहलाती है। तो जो है पृथ्वी और चंद्रमा की न्यूनतम दूरी को जो है हम बोलते हैं उपभू। क्या बोलते हैं? उपभू, उपभू कहलाती है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत खालिस्तान ने दिया, तो किसने दिया था? इसको दिया था अल्फ्रेड वैगनर ने। किसने दिया था? अल्फ्रेड, अल्फ्रेड, अल, ल लगाना पड़ेगा, अल्फ्रेड वैगनर। यहाँ पे हम लिखेंगे अल्फ्रेड वैगनर, या वैगनर लिख दो या वैगनर लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, समझ में आना चाहिए कि सही नाम क्या है, ठीक है, अल्फ्रेड वैगनर। इसके बाद देखिए यहाँ पर I T C Z क्या है और अंत उष्ण कटिबंध अभिसारण क्षेत्र क्या है, ये आपको बताना है। तो आप बता सकते हैं आई सी जेड जो है ना, ये विषुवत वृत्त पर स्थित निम्न वायु दाब वाला एक उष्ण कटिबंधीय अभिसारण क्षेत्र जो है वो है, ठीक है। इसके बाद जो है भारत में ठंडा मरुस्थल कहाँ स्थित है, तो ये जो है कश्मीर हिमालय के उत्तरी पूर्वी लद्दाख श्रेणी में है, ठीक है। अगला जो है इसमें पूछेगा अनुवन या वेंचाल वेलाचली वन क्या है, तो अनुपवन या वेचाल वेलाचली वन जो है ये क्या है, वनस्पति वन को कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार का शोक कौन सी नदी कहलाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा कोसी नदी, ठीक है, कोसी को हम कहते हैं। तो यहाँ पर जो है कोसी नदी को जो है बिहार का शोक कहा जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है शैल यानी चट्टानें कितने प्रकार की होती हैं? तो ये तीन प्रकार की होती हैं, एक अग्नेय होती है, एक अवसादी होती है और एक कायांतरित होती है। पढ़ाई होगा आपने। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें क्या पूछा गया है? दो अंकीय प्रश्न है अभी ये। यहाँ पे ऊष्मा बजट किसे कहते हैं? ठीक है, पहला प्रश्न ये पूछा गया है। इसमें पूछा गया कोरियालिस बल से क्या तात्पर्य है? कोरियालिस बल जो होता है ना, कोरियालिस फोर्स, उससे क्या तात्पर्य है? खादर और बांगर किसे कहते हैं? बहुत ही बार बार पढ़ा आपने दसवीं क्लास में। भूकंप की जानकारी के लिए प्रत्यक्ष साधनों के नाम लिखने हैं आपको। नेक्स्ट जो है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, उससे पहले हिमालय नदी तंत्र एवं प्रायद्वीप नदी तंत्र में दो अंतर क्या हो सकते हैं वो आपको बता देने हैं। अगला जो बड़ा प्रश्न है इसमें पूछा गया है, अपक्षय किसे कहते हैं, इसके प्रकार भी आपको बताने हैं। वायुमंडल के संगठन की व्याख्या कर देनी कि वायुमंडल किस तरह से संगठित है, कौन कौन से गैसेस है, कौन से विद्यमान है, सब कुछ इसमें बता देना है। पवनों की दिशा एवं वेग को प्रभावित करने वाले कौन से कारक हैं उनको बता देना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, भारत को कितने भौगोलिक प्रदेशों में बांटा गया है उनके नाम लिख देने हैं आपको। नेक्स्ट जो है टिप्पणी लिखनी है किसी भी दो पर पे, तो यहाँ पर तो तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। भूमंडलीय तापन पर लिख सकते हैं, ग्लोबल वार्मिंग पे जिसको आप बार बार पढ़ चुके हैं। मानसून का निर्वतन जो होता है वो आप बता सकते हैं, विड्रॉल जो होता है ना कि मानसून जाता है उसके ऊपर, या फिर आम्र वर्षा जो है मैंगो शावर जो होती है उसके ऊपर। तो तीनों में से किसी दो के ऊपर लिखना था। प्राकृतिक आपदाएँ क्या होती हैं, कोई चार प्राकृतिक आपदाओं के नाम आप बता सकते हैं। भूकंप है, बाढ़ है, भूस्खलन है, और क्या है, ज्वालामुखी है, ये सारे के सारे क्या है, डिजास्टर्स हैं। उसके अलावा जो है नदी द्वारा निर्मित अपरदनात्मक एवं निश्चात्मक निश्चिता निक्षेपणात्मक स्थल कृतियों का वर्णन कर देना है। और ऑप्शन में जो दिया गया चक्रवात किसे कहते हैं और उष्णकटिबंधी एवं शीर्षोष्ण कटिबंधी चक्रवात के अंतर क्या हो सकते हैं, तो इसमें अथवा दिया गया, आपको दोनों में से कोई एक ही करना है। इसके अलावा जो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, भारतीय मिट्टियों का वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए एवं मृदा संरक्षण के उपाय भी आपको बता देना है। इसमें ऑप्शन दिया गया है आपको फिर से, अगर आप ऊपर नहीं करना चाहते तो भारतीय नदी अपवाह तंत्र का विस्तार से वर्णन कर देना है, ये आपका ऑप्शन हो गया। मानचित्र कार्य में आपको कुछ क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं, यहाँ पे लद्दाख पूछा गया है, अंडमान निकोबार पूछा गया है, चेन्नई पूछा गया, अरुणाचल प्रदेश पूछा गया है, ठीक है। और जो है अगर विश्व के मानचित्र पूछें तो यहाँ पर देखिए यूरेशिया प्लेट पूछी गई है, उत्तरी अमेरिका प्लेट पूछी गई है और अफ्रीकी प्लेट पूछी गई है और साथ ही साथ प्रशांत महासागरीय प्लेट भी पूछी गई। तो सब जगह इसमें प्लेट ही प्लेट पूछे गए हैं। तो आपको चौंतीस और पैंतीस दोनों ही कार्य करने थे, जिसमें इसने बोला है कि दो दो नंबर के इस आ, जो है आपको आधे आधे नंबर मिलते सभी में, तो यहाँ पे चार अंक प्राप्त करते हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपने कुछ ना कुछ बेहतरीन समझा होगा, सीखा होगा। प्लेलिस्ट आपके सामने आ रही है, अगर आप कोई भी विषय देखना चाहते हैं जिसको आपको जरूरत है तो ऑलरेडी अवेलेबल है, उसको आप चेक कर सकते हैं इस प्लेलिस्ट के माध्यम से। Thank you very much, have a good day.